Hello guys, this is Kiran and you are watching my channel KD tutorial. आज की इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं NARRATION के टॉपिक को। NARRATION के टॉपिक को स्टार्ट करेंगे तो थोड़ा बहुत जान लेते हैं कि ये होता क्या है। फॉर एग्जांपल कि अगर कोई स्पीकर है और वो अपनी बात को कह रहा है, मतलब जो बात है वो डायरेक्ट स्पीकर ने कही है, तो वो चीज़ आएगी डायरेक्ट स्पीच के अंदर। अगर मैं उस स्पीकर की बात को कहूँ तो मैं उसमें कुछ चेंजेस कर दूंगी, वो चेंजेस डिपेंड करेंगे कि उसने क्या कहा था एंड किस वक्त कहा था, वो अभी कह रहा है या वो कह चुका है या वो कहेगा, ये डिपेंड करता है कि मैं उसमें क्या चेंजेस करूँगी। सो, चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं। NARRATION में हमारे पास टू टाइप्स की स्पीच आती हैं। एक तो हमारे पास क्या है, डायरेक्ट, जब स्पीकर डायरेक्ट अपनी बात को खुद बोल रहा है, मतलब जो ओरिजिनल स्पीकर है वही उस बात को कह रहा है। एंड इनडायरेक्ट में जब हमारे पास स्पीकर जो है वो ओरिजिनल नहीं है, मतलब हम कह सकते हैं कि स्पीकर की बात किसी और बंदे ने कही है जिसमें हल्का फुल्का चेंज आपको नज़र आएगा ही आएगा। एंड ये चेंजेस किस बेसिस पर होंगे उसी को स्टडी करेंगे इस चैप्टर के अंदर। Direct speech, if the sentence spoken by speaker, अगर जो सेंटेंस है वो स्पीकर ने ही कहा है विदाउट एनी चेंज, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं है, तो हम उसको बोलेंगे कि वो डायरेक्ट स्पीच में है। डायरेक्ट स्पीच और इनडायरेक्ट स्पीच का जो स्ट्रक्चर होता है वो भी डिफरेंट होता है। डायरेक्ट स्पीच जो रहेगी वो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर रहेगी, इनडायरेक्ट में इन्वर्टेड कॉमास हट जाते हैं। ये सबसे बड़ा डिफरेंस है जो आपको देखने को मिलेगा इसके स्ट्रक्चर के अंदर। उसके बाद हमारे पास है Ram says I work hard. देखो गाइस, इसमें हमारे पास क्या होता है कि स्ट्रक्चर के अंदर काफ़ी सारे एलिमेंट्स हैं एंड इन एलिमेंट्स का क्या मीनिंग है, क्या ये रोल प्ले कर रहे हैं, वो हम देख लेते हैं। यहाँ पर जो राम है वो एक स्पीकर का काम कर रहा है, स्पीकर से जो है वो रिपोर्टिंग वर्ब है। इस रिपोर्टिंग वर्ब को अगर हम मान के चले तो ये हमारे पास इस टॉपिक के अंदर एक ऐसा बेसिक पार्ट है जिसके बाद सारी चीज़ें हमें इम्प्लीमेंट करनी होंगी। मतलब हमारे जितने भी चेंजेस होंगे वो डिपेंड करेंगे कि हमारी रिपोर्टिंग वर्ब क्या है। अगर रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फ्यूचर के अंदर है तो कोई भी रिपोर्टेड स्पीच के अंदर चेंज नहीं होगा। रिपोर्टेड स्पीच के अंदर चेंज जब भी होगा जब रिपोर्टिंग वर्ब हमारी पास्ट में रहेगी। एंड पास्ट में होने के नाते अगर रिपोर्टेड स्पीच के अंदर कोई प्रोवर्ब है, कोई यूनिवर्सल ट्रूथ है या कोई ऐसी चीज़ है, कोई इंसिडेंट है पास्ट का, तो उसमें भी चेंजेस नहीं होंगे। चेंजेस जब भी होंगे जब कोई साधारण सा सेंटेंस होगा इसके अंदर एंड जिसमें चेंजेस करने एप्लीकेबल रहेंगे। उसके बाद हमारे पास क्या है, इस पार्ट को जो ये इन्वर्टेड कॉमास के अंदर लिखा जाता है इसको हम बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच।
आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा तो अब हम आगे चलते हैं। Indirect speech. If the sentence spoken by the speaker by the speaker is changed by the narrator, मतलब जो स्पीकर ने बोला था, जैसे जो स्पीकर ने बोला है उसको कोई नैरेटर चेंज कर रहा है according by applying some rules, it is called indirect speech. तो इनडायरेक्ट स्पीच में जो स्पीकर के कहे हुए शब्द हैं वो हल्के फुल्के चेंज किए जाते हैं, वो डिपेंड करता है उसने क्या कहा है एंड वो किस वक्त कहा है। Assertive sentences, assertive sentences basically हमारे होते हैं positive sentences. He says I work hard, ये एक डायरेक्ट स्पीच है क्योंकि आपको पता लग रहा है ये इन्वर्टेड कॉमास के अंदर है। अब बात कर रहे हैं हमारे पास he says that he works hard, ये बात जो कही है वो कही है ही नहीं, ही यहाँ पे क्या है स्पीकर रहा है, लेकिन जब नैरेटर ने उसको नैरेट किया तो उसने चेंज कर दिया, he says that he works hard indirect के केस में। अब हम ये देखेंगे कि जो हमारे पास सब्जेक्ट आ रहे हैं, ऑब्जेक्ट आ रहे हैं या फिर कोई नाउन आ रहा है थर्ड पर्सन, तो उसको हम कैसे चेंज करेंगे। For converting direct into indirect, direct से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास कुछ रूल्स होते हैं जो कोमा एंड इन्वर्टेड कोमा हम लोग यूज़ करते हैं अपनी रिपोर्टेड स्पीच के जस्ट पहले कोमा यूज़ होगा एंड रिपोर्टेड स्पीच जिन कोमास के अंदर लिखी जाएगी वो क्या रहेगी, वो चेंज हो जाएगी, किसमें चेंज हो जाएगी, कंजंक्शन that में हम लोग उसको क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे। लेकिन हर केसेस में ऐसा नहीं होता, ये डिपेंड करेगा सेंटेंस पॉजिटिव है या नेगेटिव है, इंटेरोगेटिव है, वो हम फर्दर इसमें करते चलेंगे। Pronoun changes according to the following rules. तो प्रोनाउन जो आएँगे वो कैसे चेंज होंगे वो हम देख लेते हैं। देखो गाइस, इसको आप ऐसे uh, याद कर सकते हो, S O N son. Subject change होगा, फर्स्ट पर्सन चेंज होगा अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। मतलब अगर हम लोग फर्स्ट पर्सन को चेंज करना चाह रहे हैं, फर्स्ट पर्सन में हमारे पास क्या आता है, I and we. First person change होगा अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, जो उसका स्पीकर होगा मेन। एंड सेकेंड पर्सन जो कि यू रहेगा, यू रहेगा अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट, जो उस बात को सुन रहा है उसको हम बोल रहे हैं ऑब्जेक्ट। एंड थर्ड पर्सन जो हमारे पास नाउन है उसके अंदर कोई भी नाउन है या कोई he she it they their them कुछ भी है, थर्ड पर्सन रहेगा, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होगा, क्योंकि जो सुन रहा है और जो कह रहा है बात उन दोनों के बीच है, चल रही है वो किसी तीसरे के बंदे के बारे में है, लेकिन तीसरे बंदे से उसका कोई मतलब नहीं है, बस वो उस बात को बता रहा है। He says I work hard, यहाँ पे आई जो है वो एक फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन चेंज हो गया अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। सब्जेक्ट यहाँ पे स्पीकर क्या है, सब्जेक्ट या फिर स्पीकर कुछ भी कह सकते हो, ही ही के अकॉर्डिंग अगर हम आई चेंज करेंगे तो वो चेंज हो जाएगा ही के अंदर। फर्स्ट पर्सन है ही, अकॉर्डिंग टू ही आई आएगा। He says that he works hard, तो यहाँ पे आई चेंज करना है अकॉर्डिंग टू स्पीकर सब्जेक्ट, तो यहाँ पे ही, ही आ जाएगा।
He says to me you work hard. अब यू यहाँ पे क्या है, सेकंड पर्सन है। सेकंड पर्सन चेंज होगा अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट यहाँ पे मी है, तो ये हो जाएगा ही सेज टू मी। देखो सेज यहाँ पर जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो प्रेजेंट के अंदर है तो चेंज नहीं होगा, डायरेक्ट जो उसने बोला है एज इट इज हम लिख देंगे। He says to me, says plus to change हो जाता है टेल्स में, तो हम क्या लिखेंगे, he tells me that I work hard. I के बाद जो वर्ब आती है वो प्लूरल फॉर्म में आती है, इसलिए हम इसके साथ एस या ई एस नहीं लगाएँगे। So second person changes according to the object. Object मतलब जो लिसनर है उसके अकॉर्डिंग चेंज होगा। अब आता है थर्ड पर्सन की, थर्ड पर्सन की बात। He says to me, says to किसमें चेंज हो जाएगा, टेल्स में चेंज हो जाएगा। सिमिलरली शी वर्क्स हार्ड, अभी एज इट इज लिखा जाएगा, थर्ड पर्सन में कोई भी चेंज नहीं रहेगा, बस कोमास को हटा के आ, हम लोग दैट का यूज़ करेंगे। He tells me that she works hard, she singular है तो वर्ब के साथ एस या ई एस हम लोग यूज़ करेंगे। थर्ड पर्सन के अंदर कोई भी चेंज नहीं होगा। सेड से एंड सेड के बाद अगर लिसनर नहीं है, मतलब हमारे रिपोर्टेड स्पीच के अंदर जो डायरेक्ट स्पीच है उसके अंदर कोई भी लिसनर नहीं है, तो हमारे पास क्या रहेगा, से एंड सेड में कोई चेंजेस, से एंड सेड में कोई चेंजेस नहीं होगा इन इनडायरेक्ट स्पीच। उसके बाद क्या है, अगर इसके बाद प्रपोजिशन टू है, मतलब से टू है, तो ये चेंज हो जाएगा टेल के अंदर। सेड टू है तो हमारे पास चेंज हो जाएगा टोल्ड के अंदर। देखो लिख रखा है सेज टू चेंज हो जाएगा टेल्स के अंदर, सेड टू चेंज हो जाएगा टोल्ड के अंदर, से टू चेंज हो जाएगा टेल के अंदर। आप इसको याद कर लेना है, बहुत ज़रूरी है। जब आप एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने जाओगे तो कई बार हम लोग अपने ऑप्शंस को एलिमिनेट कर देते हैं, अगर ये हल्की सी बात हमें उस वक्त याद रह जाती है तो। To is not used after tell and told. हमें पता है कि टेल एंड टोल्ड जब आया है, जब हमने से टू एंड सेड टू को मर्ज करके कन्वर्ट कर दिया, तो ऑब्वियसली इसके बाद हम लोग उस टू को नहीं लिखेंगे, क्योंकि जब टू नहीं है तो मतलब लिसनर नहीं है। अगर लिसनर नहीं है तो वो चेंज नहीं होगा, अभी हमने फर्स्ट रूल में देखा था। अगर लिसनर है तो टू है, टू है तो टू चेंज होगा एंड टू बाद में नहीं आएगा।
Fourth point, if the reporting verb is in present, अगर रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में रहेगी या फिर फ्यूचर में रहेगी तो रिपोर्टेड स्पीच के अंदर कोई भी चेंज नहीं आएगा। ये बात मैंने आपको पहले ही बताई थी। अगर रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस जो स्पीकर के जस्ट बाद हमारे पास वर्ड्स आते हैं, से, सेड, सेज, जो भी है, उनमें अगर प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस रहेगा तो कोई भी चेंजेस नहीं रहे, कोई भी चेंजेस नहीं होगा रिपोर्टेड स्पीच के अंदर। लाइक ही सेज, ये प्रेजेंट है एंड ये एज इट इज़ रहेगा। He says that he comes here. यहाँ कम्स इसलिए आया क्योंकि ही जो है वो सिंगुलर है। सिंगुलर के साथ जो वर्ब आती है वो भी सिंगुलर आती है। एंड वर्ब के साथ जब एस या ई एस लगाया जाता है तो वर्ब सिंगुलर हो जाती है। जब वर्ब के साथ एस या ई एस नहीं लगाया जाता तो वर्ब प्लूरल हो जाती है। जो स्टूडेंट्स नए हैं मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरी जितने भी प्रीवियस वीडियोज़ हैं उनको देखिए। वर्ब की है, SUBJECT VERB AGREEMENT की है, टेंस की है। टेंस की तो मैंने भी लास्ट में वीडियो जो मेरी आई है वो शायद टेंस की ही रहेगी। तो मतलब उन वीडियोस को देखने के बाद यहाँ पे जो कंसेप्ट आपको समझ आएगा वो बहुत अच्छे तरीके से आएगा। मैंने लास्ट वीडियो डाली थी PASSIVE VOICE की, उसमें भी मैंने काफ़ी अच्छे से रूल्स डिस्क्राइब किए। तो आप सारी वीडियोस को देखो एंड अगर वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप कमेंट करके बताओ कि मैम मुझे वीडियो अच्छी लगी। बाकी अगर कोई क्वेरी है तो भी आप कमेंट में पूछ सकते हो। If the reporting verb is in past, मैंने आपको बताया था अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट के अंदर है तो चेंज होगी, लेकिन कब चेंज नहीं होगी? जब हमारे पास रिपोर्टेड स्पीच के अंदर कोई यूनिवर्सल ट्रुथ है। यूनिवर्सल ट्रुथ का मतलब है जो पहले भी सच रह चुका है, अभी भी सच है एंड आने वाले टाइम में भी सच होगा। तो ऐसी चीज़ें हमेशा प्रेजेंट टेंस के अंदर रखी जाती हैं। ये टेंस में हमने स्टडी किया था, तो इस तरह की केसेस में हम टेंस को चेंज नहीं करेंगे। या फिर कोई इडियम है, कोई मुहावरा है, कोई हैबिचुअल एक्शन है। हैबिचुअल एक्शन का भी वही कंसेप्ट है, हम पहले भी कर रहे थे, आज भी कर रहे हैं, आने वाले टाइम में भी करेंगे, क्योंकि हम उसके रिगार्ड, उससे रिलेटेड हैबिचुअल हैं, हमारी हैबिट हम उसको चेंज नहीं कर सकते। कोई हिस्टोरिकल फैक्ट है कि इंडिया, इंडिया जो है वो स्वतंत्र हुआ था फिफ्टींथ अगस्त 1947, तो एक हिस्टोरिकल फैक्ट है, इसके अंदर इसकी डेट चेंज करके इसके टेंस को चेंज नहीं किया जा सकता। जो घटना ऑलरेडी घट चुकी है वो सच है, उसका जो टेंस रहेगा वो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस रहेगा। The tense of the reported speech does not change. जब ऐसा होगा, यूनिवर्सल ट्रुथ है, इडियम है, हैबिचुअल एक्शन है, कोई हिस्टोरिकल फैक्ट है, उस केसेस में रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज नहीं होगा, चाहे रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट के अंदर हो।
Like he said the sun is a star. Actual में क्या है कि जो रियलिटी है वो सन जो है वो एक स्टार है। लोगों का मानना हो सकता है कि हम उसको प्लैनेट के अंदर कंसीडर करें क्योंकि उसका साइज़ जो है वो प्लैनेट के अकॉर्डिंग हमें दिखता है, गोल है, बड़ा है एंड ऑल। तो वो जो है वो रियलिटी यही है कि वो एक स्टार है एंड ये फैक्ट है, फैक्ट होगा वो भी चेंज नहीं होगा। He said that, जब इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं तो आपको क्या करना है, बस इन्वर्टेड कोमास हटाओ, कोमा हटाओ, इन्वर्टेड कोमा that लगाया, यूँ का यूँ आप नीचे लिख दो उसको। तो आंसर क्या हो जाएगा, he said that the sun is a star. बिल्कुल ठीक, कोई चेंज करने की जरूरत है ही नहीं। लेकिन इन बातों को आप कैसे याद रख सकते हो? अगर आप इंग्लिश को पढ़ रहे हो तो उसको रटो मत, क्रैम मत करो उसको बिल्कुल भी, आप उसको एक बार स्टडी कर लो, आपको थोड़ा थोड़ा दिमाग में घुसेगा। मेरी भी इंग्लिश पहले बहुत वीक थी, मैंने कैसे स्ट्रॉन्ग किया मैं अपना बता रही हूँ, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। आप कोई भी इंग्लिश में कुछ भी कर रहे हो तो आप लोग उसको उसी टाइम एक तो याद मत करो, दो तीन बार आप जब पढ़ोगे ना तो आपको ऐसा लगेगा कि इसमें इंपॉर्टेंट क्या है। दो तीन बार स्टडी करके उसको अंडरलाइन करो। फिर फाइनल अगर आपके एग्जाम्स हैं तो आप जो की पॉइंट्स हैं केवल उनको रिवाइज कर लो, आराम से आपके काफ़ी अच्छा स्कोर आ जाएगा। मैंने तो यही किया है क्योंकि मेरा जो खुद का एक्सपीरियंस है वो बहुत अच्छा है, क्योंकि वो कैब स्ट्रॉन्ग करने में भी मैं पहले क्या याद करने लग जाती थी, अगले दिन चलो एक दो टॉपिक और याद कर ले, फिर थोड़ा ऐसा लगता बोरिंग है, कितने वर्ड्स याद करेंगे। लेकिन मतलब आप उनको रीड करो, जस्ट रीड करो, रिलेट करो वर्ड्स को। बार बार जब रिपीटेशन होगी, जब रिवीजन होगी तो वर्ड्स अपने आप याद रह जाएंगे। If the reporting verb is in past, अगर रिपोर्टिंग वर्ब हमारी पास्ट के अंदर है and the reported speech is not an idiom phrase या रिपोर्टेड स्पीच के अंदर कोई यूनिवर्सल फैक्ट नहीं है तो हम चेंज करेंगे। अब वो चेंजेस जो होंगे वो कैसे होंगे वो देख लेते हैं। He he said I came here yesterday. Come की सेकंड फॉर्म क्या है, केम। ये किस चीज़ में है, ये पास्ट में है। जो चीज़ें प्रेजेंट में हैं वो पास्ट में चली जाएंगी, जो पास्ट में है वो थोड़ी और पास्ट में चली जाएंगी। ये जो टॉपिक है ये इसी पर डिपेंड है कि मैंने कोई काम किया, मैंने कोई काम और अच्छा किया, मैंने काम अब कोई और अच्छा करने के बाद मैंने उसको और अच्छे से किया, लाइक कि वो और परफेक्ट होता जा रहा है। सिंपल प्रेजेंट रहेगा। इसको मैं आ, करके बताती हूँ। देखो यहाँ पे we to है हमारे पास, ये we to है। अगर ये we to है हमारे पास तो ये किस में चेंज हो जाएगा, हैड प्लस we three में, क्योंकि पास्ट है। पास्ट सिंपल पास्ट से जब हम जाएंगे पास्ट परफेक्ट में तो पास्ट परफेक्ट में क्या होता है, हैज एंड have की जो थर्ड फॉर्म हम यूज करते हैं हैड plus V three हम यूज़ करेंगे। तो इस तरह से चेंजेस करते हैं हम लोग। बाकी कुछ नहीं देखना, बस हमें वर्ब देखनी है। वर्ब की जगह हमने had and come came come V three use किया। बाकी हमारे पास लाइक हेयर चेंज हो गया देयर के अंदर, येस्टरडे चेंज हो गया द प्रीवियस डे के अंदर। ये हम इसी टॉपिक के अंदर आगे वाली स्लाइड्स में पढ़ेंगे कि कैसे क्या चेंजेस करना है। तो पहले एक बार इसको देख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हमारे पास सिंपल प्रेजेंट है, सिंपल प्रेजेंट की पहचान होती है जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हम यूज़ कर रहे हैं या वर्ब के साथ एस या ई एस है, बस यही फॉर्म है जिससे हमें पता लगता है कि जो वर्ब है, जो सिंपल प्रेजेंट है, वो यही रहेगा। सिंपल प्रेजेंट वाली चीज़ मतलब वी वन है तो we to हम उसमें चेंज कर देंगे। अगर यहाँ कम होता तो हम जस्ट इसको केम कर देते हैं एंड ये फाइनली कन्वर्ट हो जाता। अगर ऑलरेडी we to है तो वो चेंज हो जाएगी हैड प्लस वी थ्री के अंदर। अगर पास्ट परफेक्ट में ही गिवन है तो चेंज नहीं होगा, क्योंकि जब जो चीज़ जितनी परफेक्ट हो सकती थी हमने उतनी परफेक्ट कर दी, अब हमसे पॉसिबल नहीं हो पाएगा कि हम उसको आगे भी चेंज करें, इसलिए देयर इज़ नो चेंज। अगर कोई चीज़ प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में चल रही है तो हम उसको पास्ट कॉन्टिन्यूस में चलाएंगे। कोई चीज़ पास्ट कॉन्टिन्यूस में चल रही है तो हम उसको पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में चलाएंगे। मतलब अगर हमारे पास is am are V plus I N G है तो हम उसको वॉज या वर में करेंगे। वॉज आएगा सिंगुलर के साथ एंड वर आएगा प्लूरल के साथ। सो गाइज, आप, मेरा मानना है कि ये जो थोड़ा सा चेंज इन टेंस है, इसके लिए आप टेंस वाली वीडियो ज़रूर देखना, क्योंकि वहाँ पे इनके काफ़ी सारे स्ट्रक्चर मैंने कराए थे। इंटरोगेटिव में कैसे यूज़ होगा, ऑप्टेटिव में कैसे यूज़ होगा, असर्टिव में कैसे यूज़ होगा। तो मेरे अकॉर्डिंग वो वीडियो देखना आपके लिए यहाँ के टाइम बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। पास्ट कॉन्टिन्यूस अगर ऑलरेडी है तो वो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में चेंज हो जाएगा। मतलब वॉज वर अगर हमें दिखेगा डायरेक्ट स्पीच में तो इनडायरेक्ट में हमें चाहिएगा हैड एंड बीन परफेक्ट के लिए and V one plus I N G. Continuous का क्या मेन कंसेप्ट है कि जहाँ पे भी कॉन्टिन्यूस टेंस होगा वहाँ पे V one plus I N G form रहेगी ही रहेगी, चाहे वो प्रेजेंट हो, चाहे वो पास्ट हो या फ्यूचर हो। अगर कॉन्टिन्यूस जुड़ रहा है तो मतलब वो काम लगातार हो रहा है। अब आता है अगर प्रेजेंट परफेक्ट है तो ऑब्वियसली वो पास्ट परफेक्ट में चला जाएगा। अगर प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है तो वो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में चला जाएगा। बस आप इतना याद रखना, अगर किसी प्रेजेंट है तो उसके साथ पास्ट जुड़ रहा है, अगर ऑलरेडी पास्ट है तो पास्ट के साथ परफेक्ट भी जुड़ रहा है, बस इतना याद रखना। एंड इसमें क्या होगा, has have and perfect already है तो वी थ्री ऑब्वियसली होगी, हैज़ या have plus V three perfect का केस है तो हैज़ have we three रहेगा तो हम हैड प्लस वी थ्री में चेंज कर देंगे। जब कोई भी चीज़ ऑलरेडी पास्ट परफेक्ट में है तो वो फर्दर चेंज नहीं होगी।
मोडाल्स अगर हमें दिख रहे हैं तो शैल एंड will की हम लोग फॉर्म यूज़ करेंगे, शुड एंड वुड। अगर केवल सजेस्टिव सेंटेंस रहेगा रिपोर्टेड स्पीच का, मतलब रिपोर्टेड स्पीच के अंदर शैल या विल भी है लेकिन उसका सेंस जो है वो सजेस्टिव सेंस है, तो हम उस केस, उस केस में हम लोग शुड का यूज़ करेंगे। मे हमारा माइट में चेंज हो जाएगा एंड कैन कुड में चेंज हो जाएगा। अब हमारे पास टाइम एंड प्लेस के अकॉर्डिंग कुछ चेंजेस होंगे। ये चेंजेस तब होंगे, इस बात का ध्यान रखना, इस बुक में नहीं लिखी हुई ये बात, ये चेंजेस तभी होंगे जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में रहेगी एंड रिपोर्टेड स्पीच के अंदर कोई ईडियम, यूनिवर्सल ट्रुथ, कोई फैक्ट कुछ भी नहीं है। मतलब जब हम लोग अपनी रिपोर्टेड स्पीच को चेंज कर सकते हैं उसी केसेस में ये वर्ड्स चेंज होंगे। ऐसा नहीं है कि रिपोर्टिंग वो प्रेजेंट में है एंड कुछ वर्ड्स रिपोर्टेड स्पीच के अंदर ऐसे हैं जो आप पढ़ के गए हो और आप उसको चेंज कर रहे हो। एलिमिनेशन मेथड से आप बहुत ईजीली इन क्वेश्चंस को सोल्व कर पाओगे, लेकिन ये की पॉइंट्स एंड ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगी। अब हम देख लेते हैं, देखो टुडे, टुडे चेंज हो जाता है दैट डे के अंदर, टुमारो आने वाला कल द नेक्स्ट डे, येस्टरडे बीता हुआ कल the previous day, the day before, इसको हम बोल सकते हैं या तो द डे बिफोर या फिर द प्रीवियस डे, टू नाइट आज रात दैट नाइट, लास्ट मतलब द प्रीवियस, हेयर चेंज हो जाएगा देयर के अंदर, दिस दैट के अंदर, दीज प्लूरल दोज के अंदर, ago before, now and then. ये नाउ एंड देन के अंदर तो काफ़ी, मतलब ये नाउ एंड देन के ऊपर काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स आते हैं। अब हम इन एग्जाम्पल्स को करेंगे बारी बारी से और ये देखेंगे कि इनमें एक्चुअल चेंजेस क्या हो रहे हैं। He said, she said I can not help you at this time. अब देखो ये जो है टेंस क्या है, सेड, जब भी सेड होगा ही she said that, ये प्लूर, ये पास्ट है एंड पास्ट में जो रिपोर्टेड स्पीच है यहाँ पे, इसके अंदर ना तो कोई यूनिवर्सल ट्रुथ है ना फैक्ट है, कुछ भी नहीं है। जो चीज़ ऐसी होनी चाहिए कि हम चेंजेस नहीं कर सकते, तो हम यहाँ पर चेंज करेंगे। यहाँ पर वर्ब भी चेंज होगी, मोडाल भी चेंज होगा। सेकेंड थिंग, थर्ड थिंग, जो टाइम एंड डिस्टेंस वाले सब जो वर्ड्स है वो भी चेंज हो गए। देखो कैन जो है वो चेंज हो जाएगा कुड नॉट में, कुड नॉट। एंड ये बात ध्यान रखना, ये बात इस बुक में नहीं है, ये मैंने खुद जब अपनी प्रिपरेशन करी थी तो ये बात नोट की थी। अगर मोडाल चेंज हो रहा है तो वर्ब चेंज नहीं होने वाली उसके बाद, वो मोडाल में चेंज हो जाएगी। लाइक हेल्प है तो हेल्प रहेगी। She could not help me, second person है यू, सेकंड पर्सन।
उसने मुझे कहा था कि वो मेरी हेल्प इस वक्त नहीं कर सकती, मतलब she said that she could not help me, मेरी मदद नहीं कर सकती वो। एट दिस किसमें चेंज हो गया, दैट के अंदर एंड टाइम। वो पास्ट में है, सेड टू किसमें चेंज हो जाएगा, टोल्ड में। He told me that. I is first person, it will change according to speaker. We will write here he, and with he we always prefer would. He would come to meet me the next day. Next is, uh, Ram said, I have not taken any exam this year, but I intend to take two exams the next year. Past में है, changes applicable हैं, तो हम changes करेंगे। I is first person, it will change according to Ram, तो we will use here he. Ram said that he had, have हो या has हो, उसके बाद we three हो, तो मतलब ये क्या है, परफेक्ट TENSE है, प्रेजेंट परफेक्ट। इसको हम करेंगे चेंज पास्ट परफेक्ट में। पास्ट परफेक्ट में आएगा हैड, नेगेटिव है तो नेगेटिव रहेगा ही, and then V three. Had plus V three पहचान है पास्ट परफेक्ट की। एनी एग्जाम, दिस के बाद चेंज हुआ दैट के अंदर ईयर, बट अब ये भी चेंज होगा, first form of verb will change into second form of verb. He intended to take two exams the next year. So guys, uh, अब हमारे पास है fourth example. He said virtue is its own reward. ये जो सेंटेंस है ये एक फ्रेज है, इसमें चेंज नहीं होगा। हम डायरेक्ट क्या लिखेंगे, इन्वर्टेड कॉमास एंड कॉमास को हटा के सीधा दैट लिख देंगे। He said that virtue is its own reward. कितना अच्छा होता है ना जब हमारे पास ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं एग्जाम में, हमें मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं है। और तब मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है जब हम लोग ये पॉइंट्स याद करके जा रहे हैं। एंड ये वीडियो अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो और इसको सेकंड टाइम अगर आप देखोगे और फास्ट फॉरवर्ड में होगी तो भी आपको कोई लॉस नहीं होने वाला, कहीं ना कहीं आपको प्लस पॉइंट अपना देखने को मिलेगा। फिफ्थ हमारे पास है our teacher said we have to finish. जब हमारे पास हैव के बाद टू आता है, मतलब हैव के बाद टू प्रपोजिशन आ रही है, तो हमें वो एक्शन फोर्सफुली करने को कहा जाता है। Our teacher said we have to finish this work today as we know that tomorrow never comes. हमारे टीचर ने कहा है कि हमें ये काम आज ख़त्म करना पड़ेगा क्योंकि कल किसी का भी नहीं आता। Our teacher said that have है तो वो हैड में चेंज हो जाएगी। Have to finish this work today that day as we know that tomorrow never comes.
अब बात आती है इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की। इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस देखने में इतने कॉम्प्लिकेटेड लगते हैं, लेकिन हम लोग इनको बहुत इजीली सॉल्व कर पाएंगे। आपको क्या ध्यान रखना है, inverted, uh, inverted commas and comma को हटाकर अभी तक हम लोग कंजंक्शन that का यूज़ कर रहे थे, लेकिन अब हमारे पास क्वेश्चंस हैं एंड क्वेश्चंस हमारे पास दो तरह के होते हैं। मान लो मैं आपसे पूछूं क्या आप मुझे अपना पेन दोगे, आप या तो मुझे ये कहोगे हाँ या ना। कुछ लोग मुझे ये भी कह सकते हैं मैम मेरे पास एक ही पेन है, मुझे अपना भी लिखना है, मैं आपको दूं या मैं खुद लिखूं। मतलब अगर हमारे पास येस या नो वाले क्वेश्चंस हैं, मतलब या तो मेरे पास आंसर आया येस या आया नो, तो वहाँ पे हम लोग जो कंजंक्शन यूज़ करेंगे वो दैट ना होके इफ़ और वेदर रहेगी। मतलब या तो हम यूज़ करेंगे वेदर या हम यूज़ करेंगे इफ़। देखो कैसे, he said to me are you coming, and जो इसमें चेंजेस हैं वो ये होता है कि जो, अ, सेड टू है वो आस्क्ड में चेंज होता है, मतलब वो टोल्ड में चेंज नहीं होता। हम पूछ रहे हैं, हम क्वेश्चन कर रहे हैं, हम इंक्वायरी कर रहे हैं। इंक्वायर्ड के बाद ऑफ प्रपोजिशन लगाना बिल्कुल भी ना भूलें, ये बात बुक में नहीं गिवन है, या फिर इसको सिंपली लिख सकते हैं इंटरोगेटिव। जब बहुत ही लो लेवल का एग्जाम है तो वहाँ ऐसे वर्ड्स देखने को मिलेंगे लाइक इंटरोगेटिव, अदरवाइज आपको बेसिकली जो मिलेगा वो आस्क्ड मिलेगा। तो हम लोग देख लेते हैं, he said to me are you coming, उसने मुझसे पूछा था कि मैं आ रहा हूँ। He asked me whether I was coming. Is am are was were में चेंज हो जाएगा, ये हमने देखा था। V one plus I N G, V one plus I N G में ही रहेगी। एंड देखा हमने कि यहाँ पे हमने दैट का यूज़ इस बार नहीं किया क्योंकि ये क्वेश्चन से रिलेटेड वर्ड है, एंड हम यहाँ पे इस, इसका यूज़ करेंगे वेदर। इसकी जगह इफ़ भी यूज़ करते तो वो भी चलता, ऐसा नहीं है कि एक स्पेसिफिक सेंस में ही हम लोग इफ़ का यूज़ करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। He said to me when you are coming, उसने मुझसे पूछा था कि व्हेन यू आर कमिंग, आप कब आ रहे हो। Question is of W H family. जब क्वेश्चन हमारे पास क्या है, डब्ल्यू एच फैमिली का है। डब्ल्यू एच फैमिली मतलब डब्ल्यू से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स, एंड इन क्वेश्चंस का आंसर जो येस और नो में नहीं आता, इस बात का ध्यान रखना, इन क्वेश्चंस का आंसर येस या नो में नहीं आता। प्रॉपर टाइम बताएगा या फिर कोई वैलिड रीजन देगा। He asked me when I was coming. तो जब डब्ल्यू एच फैमिली से, अ, क्वेश्चन रिलेटेड वर्ड्स आ रहे हैं तो एज इट इज रखे जाएंगे, वेदर या इफ का यूज़ नहीं होगा। अब हमारे पास कुछ रूल्स हैं, जब हम लोग, अ, सेट टू को चेंज करेंगे तो asked, question, inquired, inquired of and interrogative में चेंज होगा।
एंड क्वेश्चन मार्क हट कर हम लोग डॉट का यूज़ करेंगे। एंड आप इस, आप टेंस की वीडियो एंड जो और भी वीडियोस हैं जिनमें हमने इंटेरोगेटिव सेंटेंस को स्टडी किया था, इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्या होता है कि ऑक्सिलरी हेल्पिंग वर्ब्स जो हैं वो पहले आती हैं सब्जेक्ट से, जिससे हमें ये पता लगता है ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस की बहुत बड़ी पहचान है कि जो हेल्पिंग वर्ब है वो सब्जेक्ट से पहले आती है। एंड ये पॉइंट्स ऑफ एरर में भी पूछा जाता है कि गिवन सेंटेंस होगा पॉजिटिव लेकिन जो ऑक्सिलरी वर्ब है वो सब्जेक्ट से पहले यूज होगी। अगर ऑक्सिलरी वर्ब सब्जेक्ट के ठीक पहले यूज हो रही है तो मतलब उसका नेगेटिव सेंस है, वो क्वेश्चन मार्क है। नेगेटिव इन द सेंस कि मतलब वो इंटेरोगेटिव फॉर्म में है तो वो क्वेश्चन की फॉर्म में है। अगर पॉजिटिव है तो सब्जेक्ट के बाद ऑक्सिलरी हेल्पिंग वर्ब आएगी एंड देन मेन वर्ब आएगी। इस बात का ध्यान रखना। तो वही सेकंड पॉइंट में बता रखा है कि टू, ये क्वेश्चन मार्क हटकर डॉट लगेगी एंड डॉट लगने के बाद the sentence will not be in interrogative sense. Interrogative sense में नहीं रहेगा। अगर इनडायरेक्ट स्पीच है तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस जो है वो नॉर्मल सेंटेंस में कन्वर्ट हो जाएगा। This means the helping verb is used after the subject. क्यों? क्योंकि अब वो इंटेरोगेटिव नहीं रहा एंड इंटेरोगेटिव नहीं है तो सब्जेक्ट के बाद हमारे पास हेल्पिंग वर्ब आएगी। एंड गाइस, अगर आप वीडियो पसंद करते हो लाइक करना इसको, अगर आपको सच में कंटेंट अच्छा लगा शेयर करना, अगर आपका दिल खुश होता है तो बिल्कुल फोर्स करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि I know शायद आपको ऐसा कंटेंट ना मिले, मुझे भी नहीं मिला, मैंने खुद से मेहनत करी सेल्फ स्टडी करके आज मैं यहाँ तक हूँ एंड मेरा स्कोर इंग्लिश में काफ़ी अच्छा आ जाता है। Tense and pronoun shall be change according to the rules. बाकी जो चेंजेस हैं वो तो वही रहेंगे कि पास्ट प्रेजेंट में है तो पास्ट में चला जाएगा एंड ऑलरेडी पास्ट में है तो पास्ट परफेक्ट में चला जाएगा। If the question can be answered in yes and no तो हम कंजंक्शन यूज करेंगे इफ एंड वेदर। अगर डब्ल्यू एच फैमिली से है तो हम लोग कंजंक्शन यूज नहीं करेंगे, येस और no if whether, and W H family no conjunction, वही डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड यहाँ पर आ जाएगा। इंक्वायर्ड के साथ हमेशा प्रपोजिशन ऑफ आएगी, ये बुक में नहीं लिखा हुआ लेकिन आप इसको याद करना। अब कुछ एग्जाम्पल्स और देख लेते हैं, फिर ये स्लाइड शायद खत्म हो जाए। He said to me do you know me, मतलब पास्ट में है, आस्क्ड आ जाएगा। Do you know me interrogative है ये, तो इसको हम क्या करेंगे, इसका आंसर या तो येस होगा या नो होगा, मतलब ये इफ या वेदर से स्टार्ट होगा। इफ यू चेंज होगा according to this one, me है मतलब मेरे बारे में बात कही गई है, मुझसे पूछा है, तो मतलब यहाँ आ जाएगा आई। वी वन है तो we to में चेंज हो जाएगी, बिकॉज डू से हमें पता लग रहा है कि ये प्रेजेंट परफेक्ट प्रेजेंट है लेकिन इंटेरोगेटिव में है। हिम हो गया ये कंप्लीट। उसके बाद she said him to him what are you doing now. She asked him what, I is M R was were में चेंज हो जाएगा, what he was doing then, now change हो जाएगा देन में। अगर हम लोग रिपोर्टेड स्पीच को चेंज कर सकते हैं तो ही हमारे पास टाइम और डिस्टेंस वाले वर्ड्स चेंज होंगे। ऐसा नहीं है कि रिपोर्टेड स्पीच तो चेंज नहीं हो सकती, लेकिन कुछ महाशय जो हैं वो देन को चेंज कर रहे हैं, कुछ टुमारो को द प्रीवियस डे में, द नेक्स्ट डे में एंड यस्टरडे को द प्रीवियस डे में। ऐसा नहीं करना। अगर चेंज करने लायक है हमारा सेंटेंस तो ही ये वर्ड्स भी चेंज होंगे, इस बात का ध्यान रखना। He said to me did you intend to come with me. ये डिड है यहाँ पर एंड ये वी वन है, ये पास्ट का सेंटेंस है। ये पास्ट का सेंटेंस कैसे है, डिड जो फॉर्म है वो पास्ट की फॉर्म है, सेकेंड फॉर्म। एंड ये आपको कैसे पता लगेगा, जब आप टेंस के टॉपिक को क्लियर कर लोगे। वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में गिवन है, जाकर पहले उस वीडियो को ज़रूर देखना। Did you intended to come with me, इसका आंसर होगा इधर येस और नो, तो इसलिए हमने यहाँ पे कंजक्शन यूज़ किया है if. Asked as it is रहेगा जो हमारे रूल्स थे। एंड जो ऑलरेडी वी टू है वो हमने क्या कहा था, वो वी थ्री उससे ठीक पहले हैड, हैड इंटेंडेड में चेंज होगी एंड बाकी एज इट इज रहेगा। मी हमारे पास कौन सा पर्सन है, आई माई मी विद हिम, ये चेंज हो रहा है जो हमने यहाँ पे सेंटेंस लिखा उसके according. He said to her haven't you seen this movie, he asked her if she had not, have है तो हैड में चेंज हो जाएगा not seen that movie, had change हो जाता है, हैव चेंज हो जाता है हैड के अंदर। He said to sir madam can I help you, she said no. जब मैडम हो, मैडम एंड कोई ऐसा वर्ड हो, सर हो, तो वहाँ पे हम रिस्पेक्टफुली वर्ड को ऐड कर देते हैं। एंड क्या क्या ऐड करेंगे वो भी हम इस जस्ट इसके ठीक बाद हमारे पास एक्सप्लेनेशन है। He asked her respect, respectfully if he could help her. She answered in the negative. Negative मतलब no. She answered in the positive मतलब yes. इस बात का ध्यान रखना। She said to me when will the train arrive. उसने इंक्वायरी की कि ट्रेन कब अराइव होगी। He inquired of, आया ना इंक्वायर्ड के बाद of. He inquired of me when the train would arrive. Will change हो जाएगा वुड में। पॉजिटिव सेंस बनाने के लिए सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब आती है, मतलब नॉर्मल सेंटेंसेस में जो हमारे पास वर्ब आती है हेल्पिंग वर्ब वो सब्जेक्ट के बाद आती है। In case of interrogative sentences ये वर्ब्स पहले आती हैं एंड देन सब्जेक्ट आता है।
उसके बाद है हमारे पास एक्सप्लेनेशन फिफ्थ सेंटेंस की। फिफ्थ सेंटेंस भी देख लेते हैं। अगर हम लोग यूज़ कर रहे हैं सर, मैम या कोई your honour और any other word related to respect in the direct speech, तो हम लोग इनडायरेक्ट स्पीच में रिस्पेक्टफुली वर्ड को ऐड कर देते हैं। या हम लोग डायरेक्ट स्पीच में यूज़ कर रहे हैं डार्लिंग, डियर, माय बिलव्ड, या फिर कोई ऐसा वर्ड जो affection, any other word of affection in the direct speech, तो हम लोग वहाँ पे यूज़ करते हैं इनडायरेक्ट में lovingly, affectionately in the indirect speech. If the answer is in yes or no, they must be changed into answered in the affirmative, answered in the negative respectively. अगर हमारे पास आंसर यस है तो हम लोग यूज़ करेंगे आंसर्ड इन द अफर्मेटिव, मतलब अफर्मेटिव भी होता है पॉजिटिव सेंस के अंदर। अगर आंसर नो है तो हम कहेंगे आंसर्ड इन द नेगेटिव। बस इतना ही डिफरेंस है। उसके बाद है इंपेरेटिव सेंटेंसेस। इंपेरेटिव सेंटेंसेस होते हैं लाइक मैं आपको ऑर्डर दूं कि आप नोट्स बनाओ, अच्छे से बनाओ एंड ये गलती मत करना, ये गलती मत करना। तो ऐसे सेंटेंसेस जिनमें या तो हम लोग किसी के ऊपर कमांड दे रहे हैं, इंस्ट्रक्शन पेश कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, एडवाइस, इस तरह के केसेस में हम लोग क्या करते हैं कि इंपेरेटिव सेंस का यूज़ करते हैं। Like he said to me go away, उसने मुझे ऑर्डर किया कि तुम चले जाओ, he ordered me to go away. इस तरह के सेंटेंसेस को चेंज करने के लिए सेड टू जो चेंज होता है वो होता है ऑर्डर्ड। ऑर्डर किया है तो ऑर्डर में चेंज होगा। रिक्वेस्ट तब करते हैं जब हम प्लीज़ वर्ड का यूज़ करें, प्लीज़। फॉरबेट का मतलब होता है मना करना, जब हम किसी चीज़ को मना कर रहे हैं, मतलब आप गरीबों की मदद करो लेकिन आप यू आर नॉट, uh, लाइक कि आप उनसे भी एक्सपेक्ट करो, तो आपको मना किया जा रहा है। सजेस्ट, uh, कोई सजेशन है तो ये सजेस्टेड में चेंज हो सकता है। कंजक्शन जो यूज़ होगी वो दैट ना यूज़ होके हम लोग टू यूज़ करेंगे। Will replace the comma and inverted commas and to is always followed by V one, ये तो हमें पता ही है। Tense and pronoun change according to rules, जो हमारा रहा था पास्ट है तो पास्ट परफेक्ट, प्रेजेंट है तो पास्ट, पास्ट है तो पास्ट परफेक्ट। उसके बाद हमारे पास कुछ एग्जाम्पल्स हैं। She said to me do not come here, उसने मुझे मना किया, मतलब she forward me to come here. Come here की जगह क्या आ जाए, देयर, हेयर चेंज हो जाएगा देयर में, या फिर she ordered me not to come here. He said call the first witness now, he ordered them to call the first witness now. अब यहाँ पे कंजक्शन की तरह हम लोग यूज कर रहे हैं टू। अब उसने ऑर्डर की, उसने उनको कहा है तो मतलब यहाँ पे देम आएगा।
She said spread the clothes in the sunlight and do not wash anything else. Clothes को सनलाइट में स्प्रेड कर दो और बाकी और कुछ मत दो। She ordered him to spread the clothes in the sunlight and not to wash anything else. The captain said to the soldiers stand at ease. मतलब उसने ऑर्डर किया, the captain commanded the soldiers to stand at ease. ये क्वेश्चंस आता है एग्जाम में सोल्जर्स से related. My mother said to me help others but do not expect anything in return. मतलब मेरी माँ ने मुझे सजेशन किया, मतलब मेरी माँ ने मुझे एडवाइस दी कि आप दूसरों की मदद करो लेकिन दूसरों से एक्सपेक्ट मत करो, because expectations always hurt the person. So my mother advise me to help others but not to expect anything in return. मतलब उन्होंने मुझे रिटर्न में कुछ एक्सपेक्ट करने के लिए नहीं कहा। अब एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस, ये भी जो पार्ट है इस लेसन का वो काफ़ी अच्छा है, इसको थोड़ा मेमोराइज करना पड़ेगा आप लोगों को। She said alas I am undone. She exclaimed with sorrow, दुख के साथ उसने कहा that she was undone. अगर हमारे पास सेड जो वर्ड्स हैं ये वही वर्ड है, इसके बाद अगर कुछ ऐसे वर्ड्स आते हैं अलास, मतलब ये चेंज हो जाएगा एक्सक्लेम्ड विद सोरो, दुख के साथ, हर्रे एक्सक्लेम विद जॉय, खुशी के साथ, फाई एंड उग, ये होगा exclaim with despise and disgust, wow exclaimed with joy, oh exclaim with surprise भी हो सकता है या फिर कोई रेग्रेट भी हो सकता है। कंजंक्शन that का यूज़ करेंगे कोमा को एंड इन्वर्टेड कोमास को रिप्लेस करने के लिए, बाकी जो रहेगा वो सेम रहेगा, बस जो ये वर्ड्स हैं ये चेंज होंगे। अगर लास्ट आएगा उसके बाद तो एक्सक्लेम विद सोरो, हरी आएगा तो एक्सक्लेम विद जॉय, फाइन उग आएगा तो exclaim with despise and disgust, wow आएगा तो एक्सक्लेम विद जॉय, ओ आएगा तो एक्सक्लेम विद सरप्राइज। अब हम ये क्वेश्चन करते हैं examples. He said hurry we have won the won this match, मतलब ये उसने काफ़ी जॉय के साथ कहा। She exclaim with joy that they have है तो हैड आ जाएगा, V three had won that match. She said how beautiful is the rain. She exclaimed with joy that the rain was very beautiful. He said bravo you have done well. He applauded, मतलब, मतलब सराहा उसको, हिम सेइंग ये कहकर that he had done well, उसने अच्छा किया। She said what a pleasant surprise. She exclaimed that it was a pleasant surprise. अब आता है ऑप्टेटिव सेंटेंसेस में। ऑप्टेटिव सेंटेंसेस क्या होते हैं? जब हम किसी के लिए प्रे कर रहे हैं या फिर किसी को श्राप दे रहे हैं। Like he said may God bless you. And optative sentence में याद रखना, कई बार पॉइंट्स ऑफ एरर में पूछा जाता है कि ये जो मे है ना, जब ऑप्टेटिव सेंटेंस की बात की जाए तो ये मे पहले आता है। May you live long, may he live long. देखो मैं आपको एक बहुत बड़ा डिफरेंस बताऊँ, मे ही लिव लॉन्ग में मतलब हम उसको एक विश कर रहे हैं उसके लिए कि, कि वो लंबा जिए, या फिर मैं ये कहूँ ही मे लिव लॉन्ग, इसका मीनिंग ही अलग है। इसका मीनिंग है कि हो सकता है वो लंबा जी सकता है, उसके चांसेस हैं, उसकी प्रोबेबिलिटी है। लेकिन कई लोगों को ये सेंटेंसेस जो हैं वो सेम लगते हैं।
He prayed that God might bless me. अब देखो सेट चेंज हो जाएगा विश्ड में या फिर प्रे में, प्रेड में। कंजक्शन that का यूज़ करेंगे, कॉमास एंड इन्वर्टेड कॉमास को हटा के, बाकी चेंजेस एज इट इज़ रहेंगे। एंड इस बात का ध्यान रखना, ये यहाँ में पहले आ रहा है लेकिन ये माइट में चेंज होगा, ये आएगा सब्जेक्ट के बाद में। She said may God pardon him, she prayed that may that God might pardon him. She said live long the king, she prayed that the, the king might live long. अब हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, फिर ये बुक का जो पॉइंट्स हैं, की पॉइंट्स हैं, वो ख़त्म हो जाएंगे। फिर आएंगे हम अपने हल्के से नोट्स पर, ताकि हम इस पूरी रिवीजन को एक ब्रीफ वे में समझेंगे, मतलब एक समरी में, in a short and way. Some key points like हमारे पास, आ, कुछ वर्ड्स हैं, नीड नॉट है, यूज्ड टू है, वुड रेदर है, वुड बेटर है, हैड रेदर है, हैड बेटर है, या फिर आर नॉट है डायरेक्ट स्पीच के अंदर। तो ये अगर हम लोग चेंज कर रहे हैं इनडायरेक्ट स्पीच के अंदर, तो इन वर्ड्स में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। ये सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो चेंज नहीं होंगे, डायरेक्ट में भी रहें हैं तो इनडायरेक्ट में एज इट इज़ रहेंगे। Like he said I use to go to school by bus, ये जो यूज टू है ये एक हैबिचुअल एक्शन को डिफाइन कर रहा है, जो हमारा रूटीन एक्शन रहा है किसी टाइम की वो बस से स्कूल जाया करता था, इसमें हम चेंज नहीं कर सकते। He said that he use to go to school by bus. Second है, अगर कोई पास्ट टेंस के साथ हमारे पास कोई टाइम क्लोज है, मतलब एक काम के ठीक साथ साथ कोई दूसरा काम भी हो रहा था पास्ट में, तो भी उनका टेंस चेंज नहीं होगा। He said to me while I was studying you were playing, जब मैं पढ़ रहा था तो तुम खेल रहे थे। He told me, said to किस में जाएगा, टोल्ड में। He told me that while I he was studying I was playing. Tense change नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखना। अगर हमारे पास पास्ट के अंदर दो काम हो रहे हैं, if the time clause is mentioned in the past tense and the tense does not change, अगर time clo-, uh, if the time clause is mentioned in the past indefinite tense, मतलब past simple tense में है time clause, तो tense change नहीं होगा। Like when I met him she was playing, ये भी यही है कि वो तो जब दो काम हो रहे थे तब टाइम क्लोज था, अब इसमें क्या है, एक पास्ट में है और उसके साथ कोई टाइम क्लोज है मेंशन है, तो वो भी चेंज नहीं होगा। फोर्थ हमें ये कह रहा है अगर दो एक्शन साइमल्टेनियसली हो रहे हैं, मतलब एक के बाद एक के साथ एक, साइमल्टेनियसली दोनों एक साथ हो रहे हैं। जब मैं चाय बना रहा था तो ही फ्राइड द चिप्स, दोनों काम कर रहे थे साथ में, ऐसा नहीं है कि बस मैं, मैं काम करूँ खाए सब, ऐसा नहीं है। तो दोनों काम हो रहे थे एंड दोनों ही काम तो थे वो थे पास्ट इंडेफिनिट टेंस में, मतलब पास्ट सिंपल में थे, तो इस तरह के केसेस में भी चेंज नहीं होगा। She said that she prepared the tea and he fried the chips. Normally direct as it is लिख देंगे।
फिफ्थ पॉइंट हमारे पास आ रहा है, अगर कोई हिस्टोरिकल इवेंट है तो भी TENSE चेंज नहीं होगा। ये हमने ऑलरेडी पढ़ा था कि जो हिस्टोरिकल इवेंट है उनके चेंज TENSE नहीं होंगे। He said Gandhi ji started the Quit India movement. Gandhi ji ने स्टार्ट किया था। अब हम इसके पास्ट को चेंज, TENSE को चेंज कर देंगे तो कोई और दूसरा नेता तो इसको स्टार्ट करेगा नहीं, जो ऑलरेडी फैक्ट है वो है। Will shall is change to should and would, would and should, but the statement will shall should be change into should if the statement is suggestive. इस लेसन को स्टार्ट करने से पहले मैंने आपको यही बताई थी कि विल और शुड, विल और शैल, वुड और शुड में चेंज हो जाता है, लेकिन अगर सेंटेंस का जो सेंस है वो सजेस्टिव है तो वो केवल शुड में चेंज होंगे। He said I shall come tomorrow, normally change होगा। He said that he would come the next day. She said to me what shall I do after the exam, मतलब सजेशन मांग रही है कि वो उसे क्या करना चाहिए। He asked me she should do after the exam. वैसे जो शुड है वो हम लोग यूज़ कर सकते हैं लाइक थर्ड पर्सन के साथ भी, उसमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। ये काफ़ी सारी टर्म्स थी जो हमने चेंज की थी। अब यहाँ पे है कि मोडाल्स के मीनिंग को चेंज किया, modals will be change according to the meaning of the sentence. Meaning क्या है उसके अकॉर्डिंग चेंज होगा। She said if I get selected I need to take any exam further. उसके बाद उसको एग्जाम लेने की जरूरत नहीं है। She said that if she got selected she would not have to take any exam further. ये देखना है कि कब चेंज होगा कब चेंज नहीं होगा, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये वाला टॉपिक। सेवन्थ पॉइंट ये एग्जाम्स में बहुत कम आता है। अब हम देख लेते हैं, अब ये मेरे नोट्स हैं जो मैंने खुद बनाए हैं। इस वीडियो में अगर जो लोग यहाँ तक आए हैं वो सीरियस कैंडिडेट होंगे तो ये राज अब खुलने वाला है कि हम इस वीडियो में इस टॉपिक को ऑलरेडी दो बार कर चुके होंगे। So, uh, direct is basically when there is no change, without change. Sentence indirect में मतलब sentence change by the narrator, speaker words are manipulated. Manipulated होता है उनके अंदर कुछ चेंजेस कर देना। उसके बाद है rules. First person subject change होगा according to first person, second person change होगा according to object, and third person there is no change. First person changes according to subject, second according to object, and third no change. Say and said to के बाद कोई लिसनर नहीं है तो no change say and said यूँ का यूँ रहेगा। अगर से टू के बाद कोई लिसनर है तो वो टेल में चेंज हो जाएगा, सेज टू टेल्स, मतलब ये एस यही वाला एस है, सेड टू टोल्ड में चेंज हो जाएगा। टेल एंड टोल्ड के बाद टू नहीं आएगा, लेकिन इनके बाद एक लिसनर का आना बहुत ज़रूरी है, मतलब एक ऑब्जेक्ट के बाद ऑब्जेक्ट का आना बहुत ज़रूरी है। अब मैंने आपको इसका सब्जेक्ट देखो, ही जो है वो एक सब्जेक्ट है, मतलब स्पीकर, सेज टू एक रिपोर्टिंग वर्ब है, it will change as per the rules, it will change according to rules, इसी के अकॉर्डिंग ये सारे रूल्स अप्लाई होंगे। ऑब्जेक्ट मतलब जो लिसनर है एंड जो ये है वो है रिपोर्टेड स्पीच, जो बात कही गई है।
उसके बाद हमारे पास लाइक रिपोर्टिंग वर्ब किसमें हो सकती है? प्रेजेंट में हो सकती है, पास्ट में हो सकती है, फ्यूचर में हो सकती है। अगर प्रेजेंट एंड फ्यूचर में है तो चेंज नहीं होगा, केवल पास्ट के केस में चेंजेस होंगे। रिपोर्टिंग वर्ब अगर प्रेजेंट या फ्यूचर में है तो TENSE चेंज नहीं होगा। एंड रिपोर्टिंग वर्ब अगर पास्ट में है चेंज होगा, कब चेंज होगा? देखो हिस्टोरिकल ट्रुथ है, फ्रेज है, ईडियम है तो चेंज नहीं होगा। अगर इसके अलावा कुछ है तो TENSE चेंज होगा। अब आता है रूल्स चेंज कैसे करेंगे। अगर we one है, डू या डज है तो we to और डिड में चेंज हो जाएगी। अगर ऑलरेडी we to और डिड है, अगर डिड है तो we one आएगी। इस बात का ध्यान रखना, पॉइंट्स ऑफ एरर में कई बार डिड के साथ सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब दी जाती है, वो क्वेश्चन गलत रहेगा। उसमें एरर यही है कि अगर डिड आ गया है तो ऑलरेडी सेकंड फॉर्म है, इसके ठीक बाद जो वर्ब आएगी वो we one होगी। Then we to या फिर डिड है तो मतलब ये ऑलरेडी पास्ट में है, इसको हम पास्ट परफेक्ट में करने के लिए हैड और we three में चेंज करेंगे। Is am are was were में चेंज हो जाएगा, वॉज वर हैड बीन में चेंज हो जाएगा, हैज़ have भी हैड में चेंज हो जाएगा। मोडाल्स चेंज होंगे, शैल विल शुड वुड में, में माइट में, कैन कुड में, टुडे that day में, tomorrow the next day, previous day और the before day, tonight that night, last the previous, here there this that these those before I and then. अब इंटरोगेटिव सेंटेंस, इंटरोगेटिव सेंटेंस में हमने देखा क्या C said to asked, inquired, inquired of and interrogative में चेंज हो जाता है। क्वेश्चन मार्क डॉट में चेंज हो जाएगा। इंटरोगेटिव फॉर्म नॉर्मल फॉर्म में आ जाएगा, मतलब subject helping verb and then object. Question अगर येस या नो है तो कंजंक्शन इफ और वेदर यूज होगी। अगर डब्ल्यू एच फैमिली है तो यूँ का यूँ डब्ल्यू एच फैमिली उठ के आ जाएगी, उसमें कंजंक्शन यूज नहीं होगी। सर या मैडम या ऑनर रिप्लेस करेंगे रिस्पेक्टफुली में, darling, dear, my beloved, lovingly and affectionately में चेंज होंगे। अगर आंसर येस आ रहा है तो आंसर इन द अफर्मेटिव, अगर नेगेटिव आ रहा है तो answer in the negative. So guys ये थी हमारी वीडियो NARRATION की, मतलब डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट कैसे हम चेंज कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please do share it with your friends, and वो लोग जो कोचिंग नहीं ले पा रहे हैं प्लीज़ उन लोगों तक इसको फैला देना। ऐसा मत सोचा करो कि हम वीडियो शेयर करेंगे तो सामने वाले के नंबर ज़्यादा आ जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम अपनी मेहनत के अकॉर्डिंग अपने मार्क्स इंक्रीज़ कर सकते हैं। दूसरा कितना पढ़ रहा है उससे हमें कोई भी बेनिफिट नहीं है। हमें एक सीट के लिए लड़ना है। अगर उस सीट के लिए बहुत अच्छे से मेहनत की जाए तो गवर्नमेंट जॉब हासिल करना कोई टफ नहीं है। आप पढ़ो, क्वालिटी स्टडी करो। आप लाइक आप कहोगे कि मैं दो, मैं दस घंटे पढ़ रहा हूँ, दस घंटे में आप उतना नहीं पढ़ रहे हो जितना आपको दो घंटे की क्वालिटी स्टडी में पढ़ना चाहिए था, तो उस दस घंटे का कोई फ़ायदा नहीं है। आप स्टडी करो, मन है तो पढ़ो, नहीं तो मत पढ़ो। ज़बरदस्ती बुक्स को लेकर बैठोगे तो कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। एंड जितना भी पढ़ो उसको रिवाइज करने का टाइम, जस्ट लाइक अगर आपने अभी सुबह एक बजे पढ़ा है तो उसको शाम सात बजे तक रिवाइज करो, फिर उसको दो तीन, दो दिन बाद रिवाइज करो। ऐसा करने से जो इंटरवल टाइम्स भी होते हैं ना, किस तरह से रिवीजन की जाती है, बहुत मैटर करता है। अब लाइक अगर ये वीडियो मैंने शूट करी है तो ऑलमोस्ट बारह बज चुके होंगे मतलब एक नई दिन की शुरुआत हो चुकी है, रात का टाइम है। एंड ये टाइम मैंने इसलिए सेलेक्ट किया क्योंकि इस टाइम जो है वो नॉइज़ बहुत कम होती है। सेकंड थिंग ये है कि आप मेहनत करो, जॉब हासिल कर लोगे, कोई बड़ी बात नहीं है। एंड खुद मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए इतनी रात को शूट की है, लोग चैटिंग एंड सेटिंग में व्यस्त हैं इस टाइम, एंड मैंने आपकी हेल्प के लिए, एंड मेरा मेन मोटिव यही है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों की मदद कर पाऊँ जो कोचिंग नहीं ले पा रहे हैं। पैसा कुछ भी नहीं है गाइस, पैसा कमाने के लिए मेरे पास इतनी स्किल्स हैं, इतनी स्किल्स हैं कि ये टीचिंग तो कुछ भी नहीं है उसके आगे। But my motto is just to help others. वो स्टूडेंट्स, मैंने देखा है काफ़ी यूट्यूब चैनल पर इतना घटिया कंटेंट होता है एंड वो अपने ऑडियंस को इतना मूर्ख बना रहे होते हैं, बहुत मूर्ख, और लोग बन भी रहे होते हैं। लेकिन मेरा जो, मेरा चैनल जहाँ तक है, मुझे ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है, मुझे फीडबैक मिल रहा है। सो गाइस धन्यवाद एंड बाय बाय। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। एंड इसके बाद जो वीडियो रहेगी वो कैलेंडर टॉपिक की रहेगी, क्योंकि लोगों ने वोट तो किया था लेकिन मेरे पास इसकी पीडीएफ रेडी थी, उसके लिए पीपीटी बनाई जाएगी, वो पीपीटी में थोड़ा टाइम लगता है, तो वो पीपीटी कल तक तैयार हो जाएगी। तो नेक्स्ट वीडियो हम कैलेंडर टॉपिक को लेके चलेंगे। जैसी वीडियो यही है, कंटेंट टू द पॉइंट रहेगा। अब लोगों का मानना है कि वीडियो जो है वो शॉर्ट रखी जाए, जिसको पढ़ना है ना गाइस, अगर आप एक टॉपिक को एक घंटा दे रहे हो throughout your life for getting a government job, एक टॉपिक, एक, एक घंटे में एक टॉपिक को करना, वो भी to the point, right content हमें राइट डायरेक्शन में लेके जाता है। ऐसा नहीं है हम बहुत सारा कंटेंट पढ़ लें, भले वो दस मिनट में हो या वो दस घंटे में हो, कंटेंट राइट हो, राइट डायरेक्शन में जाओगे फिर उसमें वक्त कितना भी लगे। एंड आप तो ये देख रहे हो कि मैंने पढ़ाया आपको एक घंटे में, मैंने इसकी कितनी बार रिवीजन करी होंगी। आज ही मेरा थर्ड टॉपिक है सुबह से इंग्लिश का। क्यों? क्योंकि मैंने एक स्टूडेंट को भी पढ़ाए थे दो टॉपिक सुबह, एंड ये थर्ड टॉपिक है। कई बार मुझे भी एक टाइम था जब मुझे तीन तीन दिन लग जाते थे एक टॉपिक को करने में, बट आज मेरी इंग्लिश इतनी अच्छी है। ये इसीलिए है कि आप सेल्फ स्टडी करो। एंड ये बुक जो है वो नीतू सिंह की बुक है, आप इस बुक को खरीद सकते हो, आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगी। अगर आपके पास कोई आसपास कोई बुक डिपोट है तो आप वहाँ से भी खरीद सकते हो। सो बाय बाय गाइस, अब फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।